माने क्लास, क्लास हम चेमरा नंबर 15 में कहना रहे थे Experiment, Our Environment ओके बिटा, Our Environment हम नहीं करा था बिटा, Our Environment आज इसके हम पोशिन करें के लिए Our Environment की तो अबर इन्वार्मेंट होता कि है बिटा हमारा जो वाताफरन जिसमें हम रहते हैं उसको Environment बोलते हैं और Environment में क्या होता है कि जो तीन होते हैं जो सबसे पहले नंबर 15 होता है हमारा Producer, Consumer और Top Consumer Producer, Consumer, Top Consumers तो Producer कौन से होते हैं बिचे Plants, Plants को सांटाइक की हद से फुट-फुट प्रेविस करते हैं इसलिए हम उसको Producer बोलते हैं और फिर होता है Consumer जो वो खाभी वने होते हैं वो Consumer कहलाते हैं और Top Consumer जो दोनों को ही खाते हैं Omnivores कहलाते हैं जो जीब को भी और Plants को भी दोनों को खाते हैं तो Top Omnivores कहलाते हैं ओके बचे तो Food Chain क्या होता है जब Organism One Level to Another Depend करते चरते हैं फूड के उपर एक के बाद एक एक के बाद एक एक तो उसको बोला जाता है Food Chain और Food Web होता है बेटा कि आपके एक के बाद एक से ज़्यादा रिलेशन है फूड को जब लेखने होते हैं तो उसको Food Web बोला जाता है तो हमारे तीन तरीके के हमारे इंवार्मेंट में बाताबरण में जीप होते हैं Producer, Consumer, Decomposer Producer, Consumer, Decomposer Producer वो होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं जब कोई गंदगी बेगरा होती हैं हमारे इंवार्मेंट में उनको बिल्कुर खाकर खत्व कर देते हैं That is known as Decomposers Okay, मेटा तो सबसे पहले आता है Sunlight Sunlight से प्रड्यूस करते हैं Food, Plants, Plants के बाद आते हैं Carnivorous उनको पौदाओं को खाने बने जीव-Harmivorous के बाद Carnivorous, Carnivorous वो होते हैं जब Carnivorous को खाते हैं यानिकि जानवरों को खाते हैं जो Carnivorous होते हैं और एक आता है आपका Omnivorous Carnivorous पौदाओं को खाते हैं Carnivorous और टॉप-Carnivorous में हम आ जाते हैं बेटा हम Omnivorous भी होते हैं क्योंकि जीव होते हैं मनुष्य होते हैं सभी नहीं लेकिन कुछ मनुष्य क्या करते हैं दोनों चीज़ों को ही खाते हैं इसलिए इनको Carnivorous होला गया है Human Activity को हमारे Environment को Effect भी करती है बिटा Human Activity हमारे Environment को बहुत ज़दा Effect करती हैं जीसे Effect Tree का बनना हो गया या फिर Plants का काटना तो हमारे Environment को बहुत ज़दा ये Effect करते हैं Pollution पाल्यमेंट पैलता है इससे ठीक है बिटा इसके द्वारा क्या होता है प्लूशन बहुता है जब प्लांस कटेंगे तो प्लांस क्या करते हैं? मनुष्य जो सास लेकि एर चुड़ते हैं तो उस कारवन डाउकब। और कारवन डेकसर एकट्रिटी अगर क्यादा हो जाएगी तो प्लूशन बहुता होता है. ठीक है? इसी तरीके से जब फैक्टरीज लगती है तो नाइट्रोजन सेलफ और यह गैसे निकलती है इसमेसे तो इन गैसे प्लांट्स अबर होंगे तो यह गैस अपनी आप अग्यूलेट हो जागी है हुए लेकिन प्लांट्स नहीं हुगे तो सब इन प्लांट्स अधियुट हो चला जाता है फिकिन आजकल जल्सक्या जाइसे ज़ादा धाल बांटी जाए घर करें तो प्लांट्स काटे जा रहे हैं और क्या कहा है Land robić produce together by the plants कम होते जा रहें तर वो एभर मेंट को ज्यादा एफ़िक्ट करते यह ozone layer होती है जो हमारे environment के उपर एक layer होती है जो हमारी बचाती है direct sunlight से ozone बोडा जाता है जो sun है उससे जो आती है इसे direct है वो हमें बहुत जड़ा इविट करती है लेकिन एक लेयर जो अटमस्पेर के उपर होती है उससे वो टपराकर वापस चलिजाती है तो उस लेयर का नाम होता है ओजोन लेयर हमारी बहुत हेल्प करते हैं सनलाइट को डिरेक्टी आने से जो क्लोरो फ्लोरो कार्बन गैसे है ऊसे हमीं बचाती है लेकिन इसमें डिप्लैशन होता जा रहा है खराब होती जा रही है इक आजकल जैसे टेक्नॉलीजी इंक्रीस घारी है तो हमारी बाज औकेट होता जा रहा है ठीक है मिला तो इस इंवर्मेंट चेप्टर में में पॉंट्स ही हैं आप इनको अच्छे से लांग कर लें अच्छे से देखें कर दिया है विए अच्छे से देखें में पॉंट्स अच्छान कर लिया बिद्री अच्छ और फ्लो कर लिए बाइबर कर से हमारी है है how can you help in reducing the problems of waste disposal and give and two methods कोई दो मेथर से आप बताए कि किस तरीके से आप waste disposal को reduce कर सकते हैं कम कर सकते हैं एक recycle करके regenerate करके आप इनको क्या कर सकते हैं reduce कर सकते हैं ठीके बिटा अच्छा एक्सराइज में कुछ ती प्रोशन्स हैं जो आपके क्या है which of the following groups contains only biodegradable items किसमें केवल biodegradable items है first है grass, flower, leather, leather क्या है आपका grass, wood, plastic, fruit, milk, lime, juice cake, wood, grass लेकन biodegradable आपका first है grass, flowers और leather biodegradable है ओके बिटा इसमें से कौन सी fruit chain constitute करती है grass, wheat, mango नहीं, grass, goat, human, bee, goat, cow, elephant नहीं, grass नहीं बिटा यह आपका इसका सही है grass, goat, human grass, goat, human which of the following environmental friendly practices carrying cloth bag to put purchase in while shopping switching off unnecessary lights and fan walking to school instead of getting to motors to drop your job on the scooter walking to school instead of bit of all the above sabhi हमारे environmental friendly practices है आप carry bag कर सकते हैं समान खरीबने के लिए cloth bag का यूज़ कर सकते हैं polythine का नहीं कर रहेंगे तो bag जो आपका कपड़े से बना हैं उसको भी उसको भी उसकरेंगे तो आपका फाइदा इस उसमें रहेगा environment को पुलिश्ट नहीं होता इससे फिर है switch of unnecessary lights and fan अगर हमारे unnecessary lights और fan उन हैं तो हमारी lights ज़्यादा यूज़ होती हैं और वो light कहां से बनती हैं नैचरल विंक से बनती हैं तो पर light को हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना हैं तो ये भी हमारा क्या है हमें off कर रहे हैं और school हम paddle जाना चाहिए scooter बगरा की बज़ाएं तो ये सारी चीज़े ही हमारे फाइदी के लिए हैं environmental friendly या है ये पिटा तो आपने इसको all the above लगाना है what will happen if we kill all the organism in one tropic level माल ये सारे ही plants कर लिए जाते हैं तो क्या होगा जीव सांपा की जीव किसमें डिपेंड करेंगें अगर प्लांट्स को चोड़के उससे नेक्स लिवल के जो और गैनिसम्स हैं जैसे को कार्णिपोरस हैं और इस को सब को खत्म कर दिया जाएगा तो क्या होगा प्रेडी फ्लांट्स को छोड़कर, ओनी नि कार्णिपोरस को खत्म करते जाएगा तो क्या होगा कार्णिपोरस होते हैं जो किस लिपेंड करते हैं ब्लांट्स पे ठीक है अब तो प्लांट्स अपना वोजफन दो ले लेगे लेकिन डॉम डूसरे इंहां उसी च्छाहटी जाती है , तो किए कर नगें, लिए वर्व फीर ऐसे कभ देने तो, काइसे मोड़ी और भासे में इसान ही। को बहुत नहीं खतम किया जा सकता हो के विठें तो एक ट्रॉपिक लेवल दूसरे ट्रॉपिक लेवल के ऊपर बहुत जादा इफेक्स पढ़ता है उसके नहीं रहेंगे पर ठीक है तो इस तरीके से नेक्स कोशन इसमें आप यह देखे इफ वाइज डैमेज तो दो ओस ओं लेयर को सब्सक्राइब वहर इस वह बचाने के लिए हमें क्या करना ची है ओसो लियर जो डिप्लैशन हो रही है घराब हो रही है उसको बचाने के लिए हमें अपने अननिसरी जैसे की उत्सक्राइब करेंशन छी है अननिसरी एंस इसपरीमेंटंट्स नहीं करने चीए लिए डिख्राइब है अब हुझे इस के साथ हमारा MajorTheleve से बीकि刃 लड़ कीजियेगा फेर में आपको इसमें से ही कुछ न पूपचRशन दो डिखिए you have to prepare for your exams तो heredity and evolution को जड़ा देखिये heredity क्या होता है पीली दर पीली जो हमारे गुड होते है मनुष्य के वो पीली दर पीली ट्रांसफर होते है that is not heredity ठीक है evolution जो changes आते है समय के अनुसार समय के अनुसार जो changes आती है उसको evolution बोला जाता है heredity recessive character पहले होता है inherited traits inherited traits वो होते है पीटा जो एक जीव से दूसरे जीव में transfer होते है उन traits को heredity traits बोला जाता है inherited traits बोला जाता है heredity traits हमें हर इंसान को हर जीव को अपने parents से मिलते हैं अपने parents से जो character हमें मिलते हैं उनको बोला जाता है inherited traits आपने देखा हुआ किसी बच्चे के कान छोटे हैं किसी के बड़े हैं तो उनके माता भीता में से किसी के बड़े होंगे पापा के छोटे होंगे तो उनके जो character देखने में मिलेंगे बच्चे में देखने के जरूर मिलेंगे तो color में भी बिटा हैं कि तो दोनों ही आते जो अते हैं उस को हम भो ने कि रेटेड़ और चुपर जाते हैं उसको रो तो उसमें से जरूरी नहीं है कि उसका रंग काला ही हो या काला रंग अगर आता है तो इत वह जो सामने दिखाई दे जाता है that is inherited और inherited character वोते हैं और जो दिखाई देते हैं उनको बोलते हैं recisive character ओके पैटा जो हमें character नहीं दिखाई देते हैं उसको Recisive character बोलते हैं और जो दिखाई देते हैं उसको inherited character बोलते हैं कि सबसे पहले हमारे कोज जो थी characters हमारे inherited होते हैs नहीं लिससे होतों है प्रसका होते हैं पाइज से अपनी नेक्स जनरेशन लिए रही हो था सी अरह्में है आप पाइफ यह सबसे पहले के ओपर करीती और कि प्लांट जो होता है यहन एक मंटर का पॉधा पी प्लांट मंटर का पौदा उसके उपर करी थी उसके अलग-अलग तरीके से करी पहले 20 अच्छे मूटे-मूटे भीज यह फिर सुफा के उसके उपर खोज करके देखी फिर उसके बाद इन के पाए जाते हैं 46 प्रॉवोसम होते तो हमारे और वो जब ट्राझवर होते हैं तो हमारे करेक्ट्र उनके इंदर पाए जाते हैं ठीक है है ओके बच्चे तो आप इसको अच्छे से प्रिपियर कर लेंगे यह जो आपका चेप्टर है heritage and evaluation उसके बाद आपका कौन सा chapter आना है जो आपको पता है heritage and evaluation के बाद जो आपका test में आना है वो chapter है आपका बेटा chapter number 16 management and natural resources नहीं बेटा आपका इसके साथ 16 chapter साथ नहीं तो जो आपको दिदे रखी हैं और सिलिबस भी आपको बताया गया है जो आपका टेस्ट में आना है तो आपके जो टेस्ट में आने वाला लेस्न हैं मैं आपको फिर से एक बार एक स्पील कर देती हूं तेंथ क्लास जो आपके आएंगे आपका नो चोदा तरीक को आपका साइन्स का टेस्ट है बेटा तेंथ क्लास फोटीन को ठीक है और आपके जो लेस्न आएंगे नाइन फाइफ चैप्टर लंबर नाइन फाइफ ओके बच्चे आपका कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं अभी मैंने आपको revise कर आया है, जो 9 chapters ये herodity and evolution और 5 periodic classification of elements ew quilt periodic classification of elements तो ये 9 और 5 chapters आपके आईए periodic classifications of element और आपका मैंने बताया है herodity and evolution तो आप इसको prepare कीजowski केजिये for your exams. okay, बच्चा, be careful, do work, and make your notebook, prepare for exams, okay, बच्चा, bye all of you, take care at your home.